अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से हैं और वीडियोस को खूब इंजॉय कर रहे हैं। आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग, अमेजिंग और फुल ऑफ नॉलेज होगी, तो काइंडली वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि आप इसे बेनिफिट ले सकें। आज की वीडियो में हम Canva को डिटेल में देखेंगे। Canva जो ऑनलाइन टूल है उसको बिगनिंग से लेके एडवांस लेवल तक लर्न करेंगे, सीखेंगे प्रैक्टिकल करके। अगर आप इस कोर्स को तवज्जो से लर्न करें, देखें, तो आप इस कोर्स के बाद इस काबिल हो जाएंगे कि Canva को बहुत अच्छे से यूज़ कर सकें और उसमें जब आपकी एक्सपर्टीज़ काफ़ी अच्छी हो जाएंगी तो आप अपनी सर्विसेज को सेल करके बहुत अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर सकेंगे। वीडियो पर फर्दर मूव करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो तो आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिल सके और मुझे भी मोटिवेशन मिले। तो अब हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। वीडियो पर मूव करते हुए आपके जहन में क्वेश्चन आएगा, जो मेन क्वेश्चन है कि सर what is Canva। तो इस क्वेश्चन को मैं इस तरीके से डिफाइन करूँगा, Canva एक ऐसा online powerful graphical editing tool है। ये उसका इंटरफेस है जिसके ज़रिए आप photo, video, graphics, e books, book covers, presentations, business cards, social media videos, thumbnails और यूट्यूब चैनल आर्ट्स, ये मल्टीपल चीज़ों को डिज़ाइन कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं और उनको पर्सनल यूज़ के लिए और एजुकेशनल पर्पज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। और इन सर्विसेज को, इन ट्रिक, इन स्किल सेट को सेल करके बहुत अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। तो ये तो सिंपल सी डेफिनेशन थी Canva के मतलब Canva क्या चीज़ है। तो इसकी मदद से आप बहुत अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। तो काइंडली इस वीडियो को ज़रा तवज्जो से देखिएगा। अब मेन क्वेश्चन होता है कि सर इस पर अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं, तो मैं आपको अकाउंट क्रिएट करना भी दिखाता हूँ। आपने जस्ट सिंपल करना है कि अपने वेब ब्राउज़र में जाना है और canva.com लिखना है। ये देखिए मैंने canva.com लिखा और एंटर किया तो ये वाला इंटरफेस आएगा। मैं आपको अगेन करके दिखाता हूँ। Canva Canva लिखा मैंने सिंपल, तो आपके पास जो पहला ही लिंक आएगा www.canva.com, आपने इसको क्लिक करना है तो आपके पास इंटरफेस आ जाएगा सिंपल इस तरीके का कि लॉगिन करें और साइन अप करें। अगर आपका पहले से अकाउंट नहीं बना हुआ तो आपने यहाँ पे साइन अप करना है। तो मैं जस्ट आपके लिए साइन अप करूँगा, जस्ट दिखाने के लिए साइन अप प्रॉपर नहीं करूँगा। आप यहाँ पे गूगल के थ्रू भी साइन अप कर सकते हैं, फेसबुक के थ्रू भी कर सकते हैं, ईमेल के थ्रू भी कर सकते हैं, या अपने फ़ोन नंबर की बेस पे भी कर सकते हैं साइन अप। तो मैंने पहले ही साइन अप कर चुका है, तो यहाँ पे मैं साइन अप तो नहीं करूँगा, जस्ट साइन इन ही करूँगा। तो ये देखिए मैंने साइन इन किया हुआ है, मैं यहाँ पे लॉगिन करता हूँ, कंटिन्यू विद गूगल किया मैंने, ऑटो लॉगिन होगा मेरा। आप देख सकते हैं मैंने जस्ट साइन इन किया है। साइन अप मैंने पहले से ही किया हुआ था तो मुझे साइन इन साइन अप की ज़रूरत नहीं पड़ी। मैंने जस्ट साइन इन किया तो ये मेन डैशबोर्ड है, यूआई है Canva के मेन पेज की। तो ये था। मैं यहाँ पे आपको चीज़ फर्दर क्लियर करना चाहूँ, Canva का जब अकाउंट बनाते हैं तो आपका वो सिंपल अकाउंट होता है, उसमें कुछ चीज़ें पेड होती हैं जो आपको परचेज करनी पड़ती हैं।
एक सिंपल अकाउंट होता है, एक प्रो अकाउंट होता है। प्रो अकाउंट में आपको जितने फीचर्स होते हैं, जितने बिल्ट इन टेम्पलेट्स होते हैं, मिलियंस में इनके टेम्पलेट्स हैं, वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाते हैं। जस्ट आपको वन टाइम पेमेंट करनी पड़ती है। तो मैं आपको ये तो सिंपल अकाउंट था ना, मैं आपको प्रो अकाउंट का व्यू भी दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ चीज़ें येलो कैप के साथ हैं, मतलब प्रे पेड है, आपको इनको यूज़ करने के लिए पेमेंट देनी पड़ेगी। जबकि प्रो अकाउंट के अंदर ये सब चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं। आपने वन टाइम परचेज़ किया तो आप बाद में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे एक मज़ीद आपको क्लैरिफाई करूँ, अगर आपने इसका पेड अकाउंट प्रो अकाउंट लेना है तो आप विदाउट एनी कास्ट मेरे से ले सकते हैं। मुझे आप अपनी ईमेल आईडी दीजिएगा, मैं आपको प्रो अकाउंट की एक्सेस दे दूँगा इंशाल्लाह। मोस्टली मेरी प्रेफरेंस वो होगी कि जो लोग अच्छा काम कर रहे हैं उन्हें ही इसमें एक्सेस दूँ। तो काइंडली सब लोग अच्छे तरीके से एफर्ट करें, अच्छी एफर्ट करें और स्किल को गेन करें, स्किल्स को। तो इंशाल्लाह आपको प्रो अकाउंट की एक्सेस मैं दे दूँगा, आपसे जस्ट ईमेल आईडी लूँगा। तो ये तो इसका साइन अप किया मैंने सिंपल और प्रो अकाउंट के ऊपर। तो प्रो अकाउंट के ऊपर करने के बाद Canva के अकाउंट, Canva का जो टूल है उसका जस्ट लाइट सा इंट्रोडक्शन दूंगा कि कौन सा टैब है और कौन से टैब से आप क्या क्या काम कर सकते हैं। होम का टैब है, यहाँ पे आपके प्रीवियस टेम्पलेट पड़े होंगे जो आपने काम किए हैं। देखिए रिसेंट डिज़ाइन पड़ा है जो मैंने किया है और यहाँ पे सब डिज़ाइन पड़े हैं। यहाँ पे आप क्या क्या सर्विसेज दे सकते हैं, वाइट बोर्ड पे काम कर सकते हैं। वाइट बोर्ड के अंदर फर्दर कैटेगरीज हैं, brainstorming white board, flow chart, team white board, planning, presentation कर सकते हैं जो आप यूनिवर्सिटीज़ या बिजनेस परस्पेक्टिव से शो कर सकते हैं। सोशल मीडिया की वीडियोस बना सकते हैं, इंस्टाग्राम की, यूट्यूब की, पिंटरेस्ट की, फेसबुक की, ये सब तरह की वीडियो, रील्स या पोस्ट बना सकते हैं। वीडियो आगे आता है, यूट्यूब की वीडियो भी कर सकते हैं, फेसबुक की कर सकते हैं, मोबाइल वीडियो कर सकते हैं। वेबसाइट के पर्सपेक्टिव से आप भी मल्टीपल चीज़ें कर सकते हैं, लिंक जनरेट कर सकते हैं, रिटेल वेबसाइट कर सकते हैं, इवेंट वेबसाइट कर सकते हैं, इन सब की डिज़ाइनिंग कर सकते हैं आप। और इसके टॉप पे जो मेन्यूज़ हैं, डिज़ाइन स्पॉटलाइट, यहाँ पे logo, flyer, banner, poster, resume maker, invitation maker, multiple बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं। इंशाल्लाह मैं इनको वन बाय वन डिस्कस करूँगा। अगर कुछ चीज़ें मिस हुई तो इंशाल्लाह मैं इस पर प्रॉपर प्ले लिस्ट बना रहा हूँ Canva का कंप्लीट कोर्स। अगर इस वीडियो में जो बीस से पच्चीस मिनट की होगी कुछ चीज़ें मिस हुई मिसिंग हुई तो आप काइंडली मेरे कंप्लीट कोर्स को देखिएगा, उसमें आपको डिटेल से चीज़ें समझाऊंगा मैं। बिज़नेस पर्सपेक्टिव में भी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं, एजुकेशन पर्सपेक्टिव में प्लानिंग एंड प्राइसिंग हो गया, लर्न मज़ीद हो गया। तो ये तो मेन इसके डैशबोर्ड के कंपोनेंट्स थे जिनको मैंने आपको लाइट सब बताया है। तो जब हम डिज़ाइनिंग करेंगे तो आपको डिटेल में तब बताऊँगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन दे देता है सर आप क्या क्या हम सर्विसेज दे सकते हैं। जैसे कि मैं प्रीवियस भी बताया कि प्रेजेंटेशन भी कर सकते हैं, सोशल मीडिया पोस्ट डिज़ाइन कर सकते हैं, कवर्स कर सकते हैं, यूट्यूब आर्ट कर सकते हैं, उसके बाद बुक कवर डिज़ाइन कर सकते हैं, ई बुक्स कर सकते हैं, इन्फोग्राफिक डिज़ाइन कर सकते हैं, माइंड मैप कर सकते हैं, ग्राफिक कार्ड भी बना सकते हैं, calendar, photo collage, YouTube videos, business cards, CV resume बना सकते हैं आप। मच मोर चीज़ें हैं जो हम कर सकेंगे इंशाल्लाह। हम वन बाय वन लेके चलते हैं और मैं इनको आपको प्रोफेशनली करके भी दिखाता हूँ कि आप किस तरीके से ये सब चीज़ें यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं।
तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल मैं आपको लोगों, मैं आपको ना अपना वर्क दिखाऊंगा कि मैंने यहाँ पे क्या क्या काम किए हैं और मेरे स्टूडेंट्स के किस टाइप के काम कर रहे हैं। देखिए, ये मैंने थंबनेल बनाया हुआ है यूट्यूब का। तो इस वीडियो के थंबनेल की वजह से मेरी बहुत अच्छी खासी ट्रैफिक आ रही है मेरे चैनल के ऊपर। तो आप भी इस तरह के थंबनेल हाई रेजोल्यूशन बना सकते हैं। मैं आपको इंशाल्लाह करके दिखाऊंगा नेक्स्ट वीडियो, इसी वीडियो में जस्ट अपना कोर्स वर्क दिखाने के बाद। ये स्टूडेंट्स ने वीडियो बनाई है, बहुत अच्छी वीडियोज़ है, मैं आपको जस्ट दिखा देता हूँ। शॉर्ट वीडियो एड्स है प्रमोशन के पर्सपेक्टिव से। ये इंटरनेट स्लो की वजह से डिस्टर्ब हो रहा है कुछ। तो ये वीडियो भी, शॉर्ट वीडियो भी बना सकते हैं हम। ये भी वीडियो है, ये लेंथी वीडियो है,
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब? आज आपके लिए हज़ारों साल पुराना नुस्खा लेकर हम हेयर केयर में हाज़िर हुए हैं।
जैसे कि आप देख सकते हैं।
इसमें आपके बालों के तमाम मसाइल का हल है। बालों का पतला हो जाना, गिर जाना, वक्त से पहले सफ़ेद हो जाना और बालों।
शॉर्ट वीडियो भी बना सकते हैं आप अपने यूट्यूब चैनल के लिए, किसी भी पर्सपेक्टिव से। आप किसी के वर्चुअल असिस्टेंट बन सकते हैं डिजिटल मार्केटिंग के पर्सपेक्टिव से, उसका यूट्यूब मैनेज चैनल मैनेज कर सकते हैं, थंबनेल उसके बना के दे सकते हैं, उसका सोशल मीडिया के अकाउंट्स मैनेज कर सकते हैं। तो आप वर्चुअल असिस्टेंट के तौर पे काम कर सकते हैं अगर आप इस कोर्स को, इस वीडियो को अच्छे तरीके से देख लें। आ, ये प्रेजेंटेशन भी हैं जो मैंने खुद पर्सनली अपने लिए बनाई है। मैं प्रेजेंट करके दिखाता हूँ आपको। प्रेजेंट करता हूँ मैं अपनी presentation, personal portfolio, about me, my education, उसके बाद अपना वर्क एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ यहाँ पे मैं। ये मैं अपनी एक और वीडियो में आपको डिस्क्राइब किया हुआ है जो Canva का complete course नहीं उसके अंदर बताया हुआ है मैंने। स्टार्टअप, उसके बाद अबाउट मी, थैंक्स यू। तो ये मैंने प्रेजेंटेशन बनाई थी। आप अपने यूनिवर्सिटीज़ या बिजनेस पर्सपेक्टिव से अपने मॉडल की, आइडिया की, असाइनमेंट्स की प्रेजेंटेशन बना के डेमो दे सकते हैं। उसके बाद ये थंबनेल ही मैंने बनाया हुआ है जॉब्स के लिहाज से, जॉब्स के पर्सपेक्टिव से। और मेरे स्टूडेंट्स बहुत अच्छे थंबनेल बना के अच्छी प्राइजेस पे सेल करते हैं फ्रीलांसिंग फाइवर पे और डिफरेंट जो प्लेटफॉर्म है फ्रीलांसिंग के। ये मैंने फेसबुक का कवर पेज बनाया हुआ है अपने फेसबुक पेज के लिए और आई थिंक काफ़ी अट्रैक्टिव है। इसके मल्टीपल वेरिएंट बनाए हैं मैंने। ये वाला आई थिंक मैं यूज़ कर रहा हूँ, सॉरी ये वाला। तो आप भी कवर पेज बना सकते हैं। ये मैं लोगो है, लोगो को मैं एडिट करना भी आपको बताऊंगा अभी। ये यूट्यूब का चैनल आर्ट आप बना सकते हैं इस तरीके से। ये सर्टिफिकेट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैं शॉर्ट कोर्सेज के पर्सपेक्टिव से बनाया हुआ है और बहुत अच्छी रेजोल्यूशन में बना हुआ है ये। और हम डिफरेंट टाइप्स के सर्टिफिकेट जनरेट कर सकते हैं और हाई रेजोल्यूशन होंगे। तो इंशाल्लाह इनको भी एडिट करना सिखाऊंगा मैं आपको। ये शॉर्ट वीडियोस थी, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर आपने कोई फेसबुक का या गूगल का, गूगल एडवर्ड का।
सकते हैं और वो अच्छी खासी अमाउंट पे आप फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म पे सेल कर सकते हैं। और ये नेक्स्ट शॉर्ट वीडियो ही है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके से आप बना सकते हैं शॉर्ट वीडियो। और ये लोगो मेरे चैनल का बजाते खुद मैंने क्रिएट किया था। और ये मैं Canva का थंबनेल बना रहा हूँ, जो वीडियो अभी डिज़ाइन कर रहा हूँ, क्रिएट कर रहा हूँ, एडिट कर रहा हूँ, इसके लिए थंबनेल मैं बना चुका हूँ और इसी को मैं यूज़ करूँगा इंशाल्लाह। तो ये तो था क्या क्या चीज़ें हम कर सकते हैं। अभी इसमें सीवी भी बना सकते हैं आप, बिज़नेस कार्ड भी डिज़ाइन कर सकते हैं, ई बुक भी डिज़ाइन कर सकते हैं, बुक का कवर भी डिज़ाइन कर सकते हैं। बहुत सी चीज़ें हैं जो इस शॉर्ट टाइम में नहीं मैं कवर कर सकता, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगा। अभी मैं आपको जस्ट थंबनेल बनाना सिखाऊंगा कि थंबनेल और मल्टीपल फीचर्स को कैसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं मेन पेज पे आकर जस्ट लिखूँगा यूट्यूब थंबनेल। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं पेड थंबनेल पेड फीचर भी यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मेरा प्रो अकाउंट है। अगर आपका सिंपल अकाउंट होता तो आपको ये वाले फीचर्स, ये वाले थंबनेल पेमेंट करके यूज़ करने पड़ने थे, ऐसे सिंपल नहीं थे यूज़ कर सकते। इसी पर्सपेक्टिव से मैं बता रहा हूँ, अगर आपने पेड अकाउंट यूज़ करना है और आप काम अच्छा कर रहे हैं, दिल का कर रहे हैं, तो आप मुझे अपनी ईमेल शेयर कीजिएगा, मैं आपको प्रो अकाउंट की सेस दे दूँगा अपनी। तो अब हम एक थंबनेल डिज़ाइन करते हैं कोई अच्छा था, हम देखते हैं, पहले थंबनेल को डिसाइड करते हैं। मैं ये वाला यूज़ कर रहा हूँ, देखिए पेड अकाउंट ही है, थंबनेल ही है, मैं इसको यूज़ करूँगा और इस पर मल्टीपल जो वेरिएंट है वो अप्लाई करके दिखाऊंगा। यहाँ पे मैं thumbnail, logo, video, short video सारी चीज़ें आपको करके दिखाऊंगा इंशाल्लाह। तो इस वीडियो का हम टाइटल रखते हैं how to grow your business. यहाँ पे लिखते हैं बिज़नेस टिप्स, बिज़नेस टिप्स लिखा। यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्ट वो भी ऐड कर लेते हैं टेक्स्ट। हम देख सकते हैं हम लेफ्ट साइड पे मल्टीपल ऑप्शन है, एलिमेंट्स के, टेम्पलेट्स के, एलिमेंट्स के, अपलोड्स के, टेक्स्ट के, फ़ोटोज़ के, स्टाइल्स के। तो यहाँ से मैं जस्ट टेक्स्ट ऐड करना है अपने पास से, तो यहाँ पे हम लेफ़्ट साइड पे ही रहते हैं और टेक्स्ट ऐड करने का फीचर ये देखिए, ये टेक्स्ट ऐड का करने का फीचर है ना। तो यहाँ से मल्टीपल फॉन्ट्स के टेक्स्ट हैं, मल्टीपल कैटेगरीज़ के, मल्टीपल फॉन्ट स्टाइल के। तो मैं जस्ट यहाँ पे ऐड करूँगा। देखिए आप इसको इम्प्रूवमेंट अपने पर्सपेक्टिव से कर सकते हैं। मैं जस्ट वीडियो क्रिएट करने के लिए यहाँ से किसी भी स्टाइल को पिक कर रहा हूँ। ये मैंने पूल पार्टी की है, कलर कॉम्बिनेशन हम चेंज कर लेंगे इसको। लेट्स लेट्स गेट कलर मैंने चेंज किया इसकी। से, जब आप किसी फीचर को सिलेक्ट करते हैं तो उसके पर्सपेक्टिव से जितने भी फीचर्स होते हैं वो ऊपर विजिबल होते हैं। मैं करता हूँ इसका साइज़ होगा फिफ्टी, फिफ्टी मैंने साइज़ किया, ये विजिबल यहाँ पे हो गया। इसको उठा के मैंने इसे इधर रखा। इसका कलर अगर चेंज करना है तो कलर आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ से मैं कलर करता हूँ, टेम्पलेट के लिहाज से येलो किया मैंने। उसके अलावा मैंने अगर इसका साइज़ किया वो मैंने कर लिया। अफेक्ट अगर करने हैं आप अफेक्ट भी ऐड कर सकते हैं कि अगर ये वीडियो में आ रहा है तो वीडियो में पॉपअप हो, लेफ़्ट साइड से आए, राइट साइड पे हो, शेडो शो करे या कुछ भी हालो करे। मैं कहता हूँ शेडो होना चाहिए इसका, जब वीडियो के अंदर शो हो रहा हो शेडो आएगा इसका। अगर आपको इसका बैकग्राउंड चेंज करना है तो वो भी हम कर लेते हैं। ये टेक्स्ट का है, हम इसके बैकग्राउंड को सिलेक्ट करेंगे। बेसिकली यहाँ पे लेयर्स में काम होता है। अगर मैं इसको सेंड टू बैक कर दूंगा इस लेयर को तो वो बैक पे चल जाएगा उसके। मैं वन टाइम मजीद करूँगा तो वो इनविजिबल हो गया, क्योंकि वो इस जो पट्टी है वाइट कलर की उसके बैक पे चला गया। तो मैं इतना इसका कलर चेंज करता हूँ, फिर उसको मैं सेंड टू बैक कर लूँगा। मैं करता हूँ इसका कलर ये होना चाहिए और इसको मैं सेंड टू बैक करता हूँ, ये बैक पे चले गया। अब मैं कहता हूँ यार जो टेक्स्ट है इसका कलर इतना अच्छा नहीं लग रहा, तो वो उसका कलर मैं वाइट करता हूँ तो इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगा। देखिए बेहतर हो गया। तो ये हो गया हाँ, कलर कम्बिनेशन चेंज किया। हम इस ग्राफ के ऊपर भी फिल्टरिंग कर सकते हैं, इसके कलर कम्बिनेशन को चेंज कर सकते हैं। मैं जो ऊपर ब्लैक कलर का ग्राफ के ऊपर डैशेज है ना, उनको मैं कर लूँगा वाइट। नहीं वाइट अच्छा नहीं लग रहा, हम करते हैं ब्लू कलर का ही। ठीक हो गया। आप इसको डिफरेंट भी कर सकते हैं। मैं कहता हूँ जिसका वाइट कलर था उसको मैं करूँगा ब्लैक। अब देख सकते हैं इसका कलर कम्बिनेशन चेंज हो गया ग्राफ का। इसके नीचे जो टेक्स्ट यूज़ हो रहा है उसका कलर भी हम चेंज कर सकते हैं, उसका फॉन्ट स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं, वो भी मैं करके दिखा रहा हूँ आपको। मैं करता हूँ स्टडली कर लेते हैं हम, वो हो गया। देखिए अब इसका साइज़ बड़ा करना तो यहाँ से आप मैक्सिमाइज़ करें तो साइज़ भी बड़ा हो रहा है। इसके ऊपर हम फर्दर फॉन्ट स्टाइल चेंज करके देखते हैं। नो बोल्ड मैंने किया है तो देखते हैं डिफरेंट स्टाइल हो गया। तो अगर आपने इसका टेक्स्ट का साइज़ आप देख रहे हैं कि टेक्स्ट नेक्स्ट लाइन पे जा रहा है तो आप यहाँ से इसको स्क्रॉल करेंगे तो वो एडजस्ट हो जाएगा। तो हमने ये देखे मल्टीपल टाइप्स के फ़िल्टर अप्लाई किए हैं। अगर आप चाहते हैं कि बैकग्राउंड भी चेंज करना है या इस फीमेल को चेंज करना है तो आपने जस्ट यहाँ पे एक चीज़ अगेन क्लियर करता चलूँ कि किसी भी डिज़ाइन के ऊपर मल्टीपल टाइप्स के फीचर अप्लाई इस लेफ़्ट साइड के जो पट्टी है, जो मेन्यू बार है, उस पर उसकी वजह से कर सकते हैं। मैं कहता हूँ कि फ़ोटो के अंदर जाके आप कोई पिक लेना चाहते हैं, मैं कहता हूँ यहाँ पे बॉय पिक और पीएनजी में लेते हैं ताकि ट्रांसपेरेंट भी हो। यहाँ से हम डिज़ाइन को थोड़ा सा चेंज करते हैं।
मैं यहाँ से लेता हूँ लेता हूँ। चले छोटे बच्चे को ऐड करते हैं यहाँ पे, जस्ट समझाना मेन ऑब्जेक्टिव है। इस गर्ल को मैं रिमूव किया। हाँ, अगर आपने वर्किंग करनी है तो बेस्ट रिकमेंडेशन ये है कि आप इसकी एक कॉपी कर लें, कॉपी पे काम करें और ओरिजिनल को वैसे ही रखें। मैं यहाँ पे कॉपी की, इसकी क्रिएट डुप्लीकेट की, देख सकते हैं डुप्लीकेट हो गया यहाँ पे। अब मैं डुप्लीकेट कॉपी पे काम करूँगा जबकि मेरी प्रीवियस ओरिजिनल वर्क सेव रहेगा। यहाँ पे मैंने सेव किया। अब मैं यहाँ से इस गर्ल को पिक करूँगा और यहाँ पे ऐड कर लूँगा। ये आ गया। अगर आप ये आ गया, ठीक है। अब हम नहीं चाहते कि इसका बैकग्राउंड रिमूव करें तो वो भी हम कर सकते हैं। प्रॉपर्टीज़ में जाते हैं और इसका बैकग्राउंड भी चेंज कर लेते हैं। रिप्लेस बैकग्राउंड पे क्लिक किया मैंने, राइट क्लिक किया पिक पे और फिर रिप्लेस बैकग्राउंड किया मैंने। With in few second, sorry ये रिप्लेस टू बैकग्राउंड हो गया। हमने तो इसका बैकग्राउंड चेंज करना था, रिप्लेस बैकग्राउंड, वो तो अभी हमने नहीं किया। हम इस पर करते हैं एडिट इमेज करते हैं। एडिट इमेज करके इसका बैकग्राउंड रिमूवल कर देते हैं। ये लेफ्ट साइड पे देख सकते हैं रिमूवल बैकग्राउंड आ गया, तो हम कर रहे हैं इसका रिमूवल बैकग्राउंड। इंशाल्लाह इन सब चीज़ों को डिटेल में आप मेरे प्रोफेशनल कोर्स में देख सकेंगे, जो मैं कंप्लीट डिटेल से बनाया है, वन बाय वन स्टेप से एक एक चीज़ को एक एक सेपरेट वीडियो में एक्सप्लेन किया है। यहाँ पे क्योंकि टाइम शॉर्टेज है और इसलिए मैं कुछ चीज़ें स्पीड में कर रहा हूँ, तो काइंडली आप वीडियो को देखिएगा मेरे जिस जो प्रोफेशनल कोर्स के हवाले से हैं। इसका बैकग्राउंड रिमूव हो रहा है, विद इन फ्यू सेकेंड्स हो जाएगा, क्योंकि इंटरनेट स्लो है इसलिए कुछ कुछ इश्यूज़ आ रहे हैं। इतना हम कुछ बाकी फीचर्स पे काम करते हैं, इतना बैकग्राउंड रिमूव हो जाता है। देख सकते हैं कि इसका बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है और हम इस पिक को उठा के थोड़ा सा इधर कर लेते हैं ताकि हमें कुछ अच्छी लुक दे। तो देख सकते हैं मैंने बैकग्राउंड भी चेंज किया। अब हम इस टेक्स्ट का कलर चेंज करते हैं ताकि लुक अच्छी दिखाए। तो मैं करता हूँ इसका बैकग्राउंड, इसको ब्लैक किया मैंने, ये देखिए ब्लैक पे भी इतना सूटेबल नहीं है, हम येलो कर लेते हैं या ब्लू कर लेते हैं। ये हो गया ब्लू, जहाँ पे आपको बेहतर लगे एडजस्ट करें। ये तो कुछ फीचर्स थे जो हम कर सकते हैं। हाँ, अगर आपने बैकग्राउंड भी चेंज करना है, मैं कहता हूँ मैंने बैकग्राउंड भी इस पिक का चेंज करना है, तो यहाँ से हम जाएंगे बैकग्राउंड्स पे। इसके दो फीचर हैं बैकग्राउंड मूव करने के। मैंने सिंपल बैकग्राउंड मूव किया और यहाँ से मैं तो कलर भी चेंज कर सकता हूँ बैकग्राउंड का, येलो किया मैंने, ये कर लिया। डिफरेंट टाइप्स के कलर कम्बिनेशन आप अप्लाई कर सकते हैं।
तो अभी तो मैं रखता हूँ ये वाला, ताकि मैं अब इस पर सॉलिड बैकग्राउंड अप्लाई करके दिखाऊंगा आपको सॉलिड कलर। तो यहाँ पे बैकग्राउंड का एक फीचर है, ये देखिए लेफ़्ट बॉटम पे जो लेफ़्ट मेन्यू बार है उसके बॉटम पे देखें आप, तो यहाँ पे बैकग्राउंड सॉलिड भी आएंगे, डिफरेंट कलर के आएंगे, रिसेंटली यूज़ आएंगे, लैंडस्केपिंग होगी, पैटर्न्स होंगे। तो मैं यहाँ से पैटर्न नहीं सॉलिड ग्रेडियंट अप्लाई करूँगा। मुझे लग रहा है ये वाला बेहतर, तो मैंने ये किया, तो मेरी वीडियो के बैकग्राउंड थंबनेल के बैकग्राउंड पे वो एडजस्ट हो जाएगा। तो ये था थंबनेल डिज़ाइन करने के हवाले से, ये कुछ फीचर्स थे। अब हम इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं, यहाँ से सिंपली शेयर करता हूँ, मैं डाउनलोड करता हूँ। डाउनलोड किया मैंने यहाँ से सिंपली, मैंने एक ही पिक करनी है जो दूसरे नंबर पे है, डाउनलोड किया मैंने। विद इन फ्यू सेकेंड आपका डिज़ाइन डाउनलोड हो जाएगा और आप इसको यूज़ इजीली कर सकते हैं। ये देखिए डिज़ाइन डाउनलोड हुआ, मैं आपको क्लिक करके दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं कितना, अभी तो मैंने जस्ट पिक एंड ड्रॉप किया और कोई प्रोफेशनल कलर कम्बिनेशन यूज़ नहीं किया, तो ये थंबनेल बना है। आप यूट्यूब पे बना सकते हैं और इसके अलावा अपने काम के बारे से आप ये सर्विसेज फ्रीलांसिंग पे सेल कर सकते हैं और अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। Mostly members ten dollar, fifteen dollar, five dollar एक थंबनेल के लेके सेल कर रहे हैं और पाकिस्तानी टेन डॉलर, फिफ्टीन डॉलर या फाइव डॉलर अच्छी खासी अमाउंट बनती है। इसके हवाले से मैं आपको बताता हूँ, ये भी थंबनेल मैं खुद बनाया था, प्रेजेंटेशन के हवाले से भी टाइम मिला तो बनाऊँगा, शॉर्ट वीडियोज़ भी बनाई हुई है मैंने। अब जस्ट आपको एक शॉर्ट लोगो बनाना सिखाऊंगा मैं। ये तो थंबनेल बनाया था हमने, लोगो बनाते हैं, शॉर्ट था, टाइम शॉर्ट है तो इसी के अंदर हमने एडजस्ट करना है। यहाँ से मैं एक लोगो लेता हूँ, जस्ट लोगो हम पिक करते हैं, यूनिवर्सिटी का एक बना लेते हैं, यूनिवर्सिटी का एक शॉर्ट लोगो बनाते हैं। ये देखिए हमारा लोगो लोड हो रहा है, इंटरनेट की वजह से कुछ टाइम ले रहा है बट लोड हो चुका है तकरीबन। अब हम यहाँ पे लोगो, मैं आपके यहाँ पे एक मज़े की चीज़ दिखाता हूँ। मैंने भी अपनी ना एक वेब वेबसाइट के लिए और फेसबुक पेज के लिए लोगो डिज़ाइन किया था, वो देख सकते हैं आप ये है। इसके अलावा मैं अब यूनिवर्सिटी वाला ही आपको दिखाता हूँ। इसमें आपने क्या करना है, मैं करता हूँ सुपीरियर यूनिवर्सिटी, इसका फ़ॉन्ट साइज़ मैं थोड़ा छोटा करता हूँ ताकि एडजस्ट हो जाए। फोर्टी किया मैंने।
तो ये जस्ट लोगो बनाया है सुपीरियर यूनिवर्सिटी का लेट्स लर्न के नाम से, जस्ट टाइम शॉर्टेज की वजह से मैंने बनाया। यहाँ से आप उसका कलर कॉम्बिनेशन चेंज कर सकते हैं, किसी भी टाइप का रख सकते हैं। मैं पैरेट रख देता हूँ ग्रीन, लेट्स लर्न को मैं कर देता हूँ ब्लैक, और इसको बोल्ड कर देता हूँ मैं, थोड़ा सा साइज़ इसका बड़ा कर देता हूँ मैं। थीम इसका टेक्स्ट का फीट जो थीम है वो मैं कर देता हूँ टेलीग्राफ। ये करके देखते हैं कैसा होता है, इस टाइप का हुआ है। अगर हमने इसको चेंज करना है फर्दर भी आप कर सकते हैं। न्यू बोल्ड करते हैं हम, वो इस तरह टाइप का हो गया। आप लोगों के ऊपर भी मल्टीपल टाइप्स के कलर कम्बिनेशन अप्लाई कर सकते हैं। मैं कहता हूँ जो इसकी हैट है वो उसका कलर चेंज करते हैं हम। ये देखिए आप कलर कम्बिनेशन भी चेंज कर सकते हैं। थोड़ा सा ब्लैक, यही ग्रीन बेहतर लग रहा है। जो ब्लू है उसको मैं एडजस्ट करता हूँ थोड़े डार्क ब्लू से, इस टाइप का। जस्ट समझाना ऑब्जेक्टिव है यहाँ पे, प्रोफेशनल चीज़ें आप खुद ही प्रैक्टिस करके करेंगे। तो ये लोगो है जो अभी क्रिएट किया मैंने, और ये मेरा प्रीवियस लोगो है जो मैंने अपने फेसबुक पेज और वेबसाइट के लिए किया है, जॉब देना इंडस्ट्रीज़। तो आप इस तरीके के से मज़ीद काम कर सकते हैं। ये लोगो क्रिएट करना भी इसका आ दिया है। लेफ़्ट साइड से आप मल्टीपल चीज़ें भी कर सकते हैं। यहाँ पे एक मज़ीद चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ मैं। अगर आप, मैं इसकी कापी बनाता हूँ पहले नंबर पे, डिलीट की कापी, और कापी मैं करता हूँ जस्ट सिंपल कापी करनी है मैंने। इसका कलर मैंने चेंज किया, और यहाँ पे मैं फ्रेम ऐड करना बताना चाहता हूँ। एलिमेंट्स के अंदर जाते हैं हम, यहाँ से फ्रेम ऐड करते हैं। अगर आपने कोई चीज़ किसी सर्कल या फ्रेम एडजस्ट करनी है वो बताने जा रहा हूँ मैं, तो काइंडली इसको डीपली देखिएगा। मैं ये वाला फ्रेम लेता हूँ यहाँ पे सेंटर में, और कोई पिक लेता हूँ यहाँ से, फ़ोटोज़ में जाता हूँ मैं लेफ़्ट साइड पे, और कोई भी पिक लेता हूँ यहाँ से मैं जो एडजस्ट करनी है, इसी पिक को ले लेते हैं जो हमने यूज़ की थी। इसको उठा के आप घुमा के उधर एडजस्ट करेंगे फ्रेम में तो वो एडजस्ट हो जाएगी। थोड़ा सा नीचे करना है हमने इसको, तो देखिए आप वहाँ पे फ्रेम में एडजस्ट हो गई है। ये आप किसी भी थंबनेल में, लोगों में, वीडियो में कहीं पे भी एडजस्ट कर सकते हैं फ्रेम की वजह से। तो ये तो फीचर था फ्रेम का। तो शॉर्ट वीडियोस भी हम इस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। मैं थंबनेल थंबनेल वाले पोर्शन पे ही जाता हूँ, इधर ही। तो यहाँ पे मैं आपको शॉर्ट वीडियो ऐड करके दिखाता हूँ, ऐड, और यहाँ से मैं करता हूँ वीडियोज़ में जाता हूँ, वीडियोज़ में गया और यहाँ से कोई रैंडम वीडियो पिक करके मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगा। ये मैं जो मोस्टली यूज़ कर रहा हूँ वो वाली वीडियो है। इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है आपने। इसके ऊपर ऑडियो लगा सकते हैं, उसको आप ट्रिम कर सकते हैं, प्ले बैक कर सकते हैं, रिवर्स कर सकते हैं, फ़िल्टर अप्लाई कर सकते हैं। आपको मैं प्ले करके दिखाता हूँ ये वीडियो को।
और ये ऊपर जो इसके थंबनेल है वो पहले प्ले हो रहे हैं। तो अगर मैंने इसको डिलीट करना है तो डिलीट कर लीजिए आप। मैं इसको डिलीट किया, फिर रिवर्स कर लेंगे अंडू। अब मैं वीडियो प्ले करता हूँ, ये देख सकते हैं वीडियो रन हो रही है। और नीचे हम सब टाइटल भी ऐड कर सकते हैं, वॉइस भी ऐड कर सकते हैं, इफ़ेक्ट्स भी कर सकते हैं, जूम इन जूम आउट, जितने भी इफ़ेक्ट्स हैं वीडियो के हम Canva के ऊपर कर सकते हैं अप्लाई। तो टाइम शॉर्टेज की वजह से वीडियो लेंथ ही हो रही है, तो मैंने जस्ट आपको टूल्स के मुतल्लिक इंट्रोडक्टिव और कुछ फीचर को यूज़ करके दिखाया है। अभी इसके ऊपर मज़ीद एक्सप्लेनेशन वीडियो बन सकती है, हर फीचर को डिटेल में एलेबोरेट किया जा सकता है। अगर आपको इस वीडियो से बेनिफिट मिला है, हेल्पफुल है, तो काइंडली इस वीडियो को अपने फ्रेंड से शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो आपको इंशाल्लाह नोटिफिकेशन थ्रू मिल सके। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।